नमस्कार दोस्तों, India's growing military power YouTube channel में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे भारतीय वायुसेना द्वारा परसों को टेस्ट किए गए Israeli ROKS air launched ballistic missile के बारे में। भारतीय वायुसेना ने अंडमान के पास में इस मिसाइल का सक्सेसफुली टेस्ट किया था। इस मिसाइल सिस्टम का टेस्ट बहुत सारे लोगों के लिए एक सरप्राइज था और बहुत सारे लोगों को ये बिल्कुल भी भनक नहीं लगी कि भारतीय वायुसेना के पास में रॉक्स मिसाइल सिस्टम है। देखिए, चीन के साथ में जब 2020 के दौरान लद्दाख में स्टैंड ऑफ शुरू हुआ था तो भारतीय वायुसेना की तरफ से इसराइल से कई मिसाइल सिस्टम अक्वायर की गई थी और इनमें से एक मिसाइल सिस्टम ये रॉक्स था। यहाँ पर एक चीज़ जो वायुसेना की तरफ से इस मिसाइल सिस्टम को अक्वायर करने के समय किया गया वो ये था कि इन मिसाइल सिस्टम को इमरजेंसी प्रोक्योरमेंट के तहत डायरेक्ट इंपोर्ट न करके वायुसेना ने इसके कुछ कंपोनेंट्स को भारत में बनाने की कोशिश की। इसी का परिणाम है कि रॉक्स मिसाइल सिस्टम को भारतीय वायुसेना ने Make in India की मेक 3 कैटेगरी के तहत अक्वायर किया है। अभी आप सब अपने स्क्रीन के ऊपर एक डॉक्यूमेंट देख रहे हैं जिसमें इसकी पूरी डिटेल्स है। आप सभी को ये बता दें कि फिलहाल वायुसेना ने SSO missile system को अक्वायर किया है जिन्हें सुखोई Su-30 MKI में फिट किया गया है और ये अंडमान में जो टेस्ट परसों किए गए हैं वे सुखोई से ही किए गई है और सुखोई में इन मिसाइल सिस्टम के इंटीग्रेशन को भी वैलिडेट किया गया है। अगर इस मिसाइल सिस्टम की बात की जाए तो रॉक्स एक नई पीढ़ी की extended stand off range air to surface missile है। रॉक्स मिसाइल की सबसे बड़ी खूबी है कि ये GPS सुविधा से वंचित क्षेत्र में हाई वैल्यू वाले स्थिर और स्थानांतरित करने योग्य टारगेट पर हमला करने के लिए डिजाइन किया गया है। इस मिसाइल को पेनेट्रेशन या फिर ब्लास्ट फ्रैगमेंटेशन वारहेड से इक्विप किया जा सकता है। ये मिसाइल पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ में अपने टारगेट को ध्वस्त करने में सक्षम है। इसकी ट्रांजेक्टरी हॉरिजॉन्टल हो सकती है या फिर रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप इसे वर्टिकल ट्रेजेक्टरी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर वर्टिकल ट्रांजेक्टरी का मतलब है कि ये एक air launched ballistic missile system है जो हवा में पहले ऊपर तक जाता है और उसके बाद ग्रेविटी के प्रभाव के कारण अपने लक्ष्य के ऊपर जाकर गिरता है। इस ट्रांजेक्टरी को आप पूरी तरीके से एक बैलिस्टिक ट्राजेक्टरी नहीं कह सकते हैं और इसी वजह से इसको क्वाजी बैलिस्टिक ट्रांजेक्टरी कहा जाता है। इस मिसाइल सिस्टम की दो सबसे बड़ी जो खास बात है जिसका जिक्र हमने पहले भी किया कि जिसमें पहला ये है कि यह मिसाइल सिस्टम इंटेंस कम्युनिकेशन और GPS jamming environment में काफ़ी आसानी से परफॉर्म कर सकती है और दूसरा, अगर आपकी टारगेट लोकेशन में कुछ एरर है तो उसको भी यह मिटिगेट कर सकती है।
इजरायली कंपनी राफेल की तरफ से इस मिसाइल सिस्टम के बारे में बहुत ज़्यादा डिटेल पब्लिक में नहीं डाली गई है, लेकिन जो इन्फॉर्मेशन दी गई है उसके हिसाब से ये एक air launched ballistic missile system है जो लॉन्च होने के बाद में GPS और INS का प्रयोग करते हुए टारगेट के करीब तक पहुंचती है और मिड कोर्स के बाद में इसका एंटी रेडिएशन सीकर अपना काम करना शुरू कर देता है। टारगेट से आ रही तरंगों के ऊपर ही ये अपने आप को लॉक करती है और फिर जाकर उसे रडार टारगेट को डिस्ट्रॉय कर देती है। राफेल की तरफ से इस मिसाइल की रेंज का खुलासा नहीं किया गया है, लेकिन संवाद संस्था ANI की माने तो इस मिसाइल की रेंज 250 किलोमीटर की है। भारत में इस मिसाइल को क्रिस्टल मजे 2 नाम से बुलाया जा रहा है। भारतीय वायुसेना के डॉक्यूमेंट में भी इसे क्रिस्टल मजे 2 नाम से मेंशन किया गया है। जो भी हो, इस मिसाइल का टेस्ट बहुत सारे लोगों के लिए एक सरप्राइज था, जिसके बाद जोर चर्चाएं शुरू हो गई है। अब यहाँ पर दर्शकों और देशवासियों को हम 2020 में गलवान घाटी में चीन के साथ हुए खूनी झड़प के बाद उत्पन्न हुए तनावपूर्ण स्थिति को एक बार फिर से याद करने को कहेंगे, क्योंकि तभी सरकार की तरफ से भारतीय सशस्त्र सेनाओं को ये इमरजेंसी प्रोक्योरमेंट पावर दिए गए थे, जिनके अंदर ही सेनाएं अपनी अपनी ज़रूरतों के मुताबिक इंस्टेंट बेसिस पे विदेशों से एम्यूनिशन और हथियार इकट्ठे किए थे, जो उस वक्त हमारी तैयारियों के हिसाब से एक गेम चेंजिंग निर्णय था। अब इसी का फायदा उठाते हुए भारतीय वायुसेना ने अपने क्रिटिकल जो रिक्वायरमेंट थी, जिनको पूर्ण करना उस वक्त ज़रूरी था, उन्हें इमरजेंसी प्रोक्योरमेंट के तहत पूर्ण किया गया और तभी वायुसेना की तरफ से इसराइल से बहुत सारे एम्यूनिशन और मिसाइल खरीदे गए, जिनमें मुख्य थे रैम्पेज और रॉक्स मिसाइल। अब यहाँ पर बहुत सारे लोगों के मन में ये सवाल ज़रूर उठ रहे होंगे कि जब हम खुद इसी क्लास के रुद्रम सीरीज के मिसाइल को डेवलप कर रहे हैं तो इसराइल से इन मिसाइलों को खरीदने की क्या ज़रूरत थी? आप सबका सवाल जायज़ है, लेकिन आप सबको ये देखना होगा कि कितने संख्या में इन मिसाइल को खरीदा गया है। सिर्फ 100 मिसाइल को खरीदे गए हैं। आपको क्या लगता है, वायुसेना का ऐसे मिसाइल का रिक्वायरमेंट सिर्फ 100 मिसाइल का है? जी नहीं, रिक्वायरमेंट इससे कई गुना का है। इसका मतलब वायुसेना बाकी बचे रिक्वायरमेंट को स्वदेशी रुद्रम मिसाइल से पूर्ण करेगी। ये प्रोक्योरमेंट सिर्फ एक स्टॉप गैप अरेंजमेंट था, जो चीन के साथ बॉर्डर पर चल रहे उस तनावपूर्ण परिस्थिति में एक उचित निर्णय था। और अगर स्वदेशी रुद्रम मिसाइल की बात की जाए तो ये दो वेरिएंट में आएंगे। पहला होगा एक एंटी रेडिएशन मिसाइल, जो एक एंटी रेडिएशन सीकर के साथ में आएगा, और दूसरा होगा एक इमेजिंग इंफ्रारेड सीकर के साथ में आने वाला एयर लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल। अब इस कैटेगरी में रुद्रम 2 पड़ती है, जिसका रेंज लगभग इजरायली रॉक्स मिसाइल के समकक्ष यानी 250 किलोमीटर के आसपास या उससे भी अधिक हो सकती है। तो वही रुद्रम 3 मिसाइल, जो इस वक्त डेवलपमेंट स्टेज में है, उसका रेंज 500 किलोमीटर तक होने की संभावनाएं है, जो एक hypersonic air launch ballistic missile होगी और जिसकी तुलना आप रूसी Kinzhal hypersonic air launch ballistic missile से कर सकते हैं।
यानी भविष्य में भारतीय वायुसेना के पास स्टैंड ऑफ रेंज वाली ऐसी कई सारे घातक मिसाइलों के भंडार मौजूद रहेंगे। इसी के साथ इस वीडियो पे बस इतना ही। उम्मीद है कि आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक देखते रहिए इंडियाज ग्रोइंग मिलिट्री पावर। जय हिंद।